यूपी में एक ऐसा गाउं है जहां हर घर के सामने कबरिस्तान है बच्चों को खेलने से लेकर खाने के इंतजाम तक सब कुछ इनी कबरों के बीच किया जाता है हालब तो ऐसी हो गई है कि कबरों के वजह से रहने की जगहे तक कम पढ़ने लगी है मामला आगरा के अचनेरा खस्बिका है जहां एक तालाब के किनारे खरीब 40 मुस्लिम परिवार रहते हैं इनका में पेशा मजदूरी का है इनके यहां किसी की मौत होती है तो उसे घर के सामने ही दफना देते हैं क्योंकि इने कपरिस्तान के लिए जगहें नहीं दी गई गाउं के लोगों का कहना है कि कागजों पर आज भी कुछ जमीन कपरिस्तान के नाम है लेकिन हकीकत भी वहां पर तालाब है इनके कई बार सरकार से भी जमीन देने की बात कही